बंगाल की सीयम ममता बैनर जी बाल बाल बची दूसरे प्लेन के सामने आ गई ममता की फ्लाइट क्रैश होते बच्चा ममता का प्लेन शुकरबार के शाम को वारा रसी ऐपोर्ट से मुखे मंतरी ममता बैनरजी को ले जा रही चार्टर विमान एक एयर पोकेट से टकरा गया था जिसे विमान बुरी तरह सहील गया हलांके पाइलेट विमान पर नियंतरण पाने में और एयर पॉकिट से निकलने वाले में सफल रहा पाइलेट ने विमान तेजी से नेता जी सुभाष चंद्र अंतराष्टे एरपोर्ट पर सुरक्षित नेंट करवाया इस दोरान मुख्यमंतरी ममताव एनरजी की पीट में चोट आ गई ये विमान दसाल्ट फाकन 2000 था जो 10.3 टन वजनी हलका विमान है ये दो फलाइट आटेंडन को मिलाकर कुल 19 लोगों को ले जानी की खुशमता रखता था दूसरी और राज्य में सत्ता रूड तरणमूल कोंग्रेस टीमसी ने इस मामले की उचसतरी जाच करवाने की माग की है मुई ममताव एनरजी ने खुद अपना अनुबाव शेय करते हुए कहा अचानक एक और विमान मेरे सामने आने से पाइलिट की दक्षता के कारण ही में बच पाई विमान 6000 फीट नीचे चला गया था इस दोरान मेरी पीठ और छाती पर छोट लगी जो अभी भी दर्ट कर रहा है नव भारत समाचार से पंकर्षतिवारी की रिपार्ट